Development of Self-Efficacy. हमने ये कहा कि सेल्फ एफिकेसी जो है वो behavioural development as well as academic development में बहुत मदद करती है और सेल्फ एफिकेसी और लर्निंग का आपस में गहरा ताल्लुक है। इसमें जो है सबसे ज़रूरी बात जो है वो परफॉर्मेंस अकम्पलिशमेंट्स की है कि जब आप कोई चीज़ अकम्पलिश करते हैं, कोई चीज़ परफॉर्म करते हैं या कोई पेक्यूलियर बिहेवियर डेमोन्स्ट्रेट करते हैं तो उस पर आपको जो फीडबैक है वो कैसे दी जाती है, उसका जो है असर डायरेक्ट आपकी शख्सियत के ऊपर होता है। इसी तरह जब स्टूडेंट्स जो हैं उनको ग्रेड्स मिलते हैं या उनकी असेसमेंट्स उन तक पहुंचाई जाती हैं तो उसका भी ताल्लुक सेल्फ एफिकेसी से होता है। मसलन अगर ग्रेड्स बहुत अच्छे आए हैं तो स्टूडेंट्स जो हैं वो बुनियादी तौर पर बहुत अच्छा महसूस करते हैं and they feel confident about themselves कि वो इस काबिल थे कि उनका अच्छा ग्रेड आया है। इसी तरह से ऐसे तालिब इल्म जिनका ग्रेड जो है वो लो आता है, वो जो हैं वो लो सेल्फ एफिकेसी का शिकार हो जाते हैं। इसके साथ साथ वो रवैया जिसके ज़रिए आपको ये तमाम चीज़ें कन्वे होती हैं वो भी बहुत डिपेंड करता है आपकी सेल्फ एफिकेसी को डेवलप करने में या उसको किसी भी तरह से उस उसको नुकसान पहुंचाने में। इसमें मैं एक ज़ाती तजर्बा आपसे शेयर करूंगी कि मैं जब दूसरी जमात में थी तो एक दफ़ा मैथमेटिक्स के पेपर में मेरे कुछ मार्क्स कम आए और जो टीचर थी उन्होंने पूरी क्लास के सामने मुझे बेहद बेइज्जत किया। हालांकि मार्क्स इतने भी कम नहीं थे लेकिन बेहद बेइज्जत किया, जिसका नतीजा ये निकला कि मैंने स्कूल जाने से इनकार कर दिया और मैं ये समझने लग गई कि हिसाब जो है ये मुझे आ ही नहीं सकता। इसका मेरे ऊपर इतना नेगेटिव इफेक्ट हुआ and I developed very low self efficacy as far as my mathematical skills were concerned. और उसका एक नतीजा और ये निकला कि मैंने हिसाब से मुझे डर लगने लग गया, क्योंकि मैं ये समझती थी कि मैं जब भी करूँगी मैं जो है वो सही तरीके से नहीं कर पाऊँगी। तो टीचर का जो मेरे साथ रवैया था वो इस तरह का था कि एक डर और खौफ पैदा हो गया मेरे अंदर और मैं कभी भी मैथमेटिक्स से दोबारा मेरा वो इंटरेस्ट पैदा ना हो सका जो इससे पहले था। तो इस चीज़ का ख़ास ख्याल करें कि जब आप ग्रेड्स कम्युनिकेट कर रहे हों स्टूडेंट्स को या आप अपनी जो कॉन्टिन्यूस असेसमेंट्स ले रहे हैं वो कम्युनिकेट कर रहे हों, तो ये ख्याल रखें कि आपका रवैया कैसा है। अगर आप बाकी जो हैं स्टूडेंट्स के सामने जो हैं वो किसी एक स्टूडेंट की बेइज्जती कर देते हैं या हार्शली उससे बात करते हैं, so it not only lowers down the self efficacy, it also lowers down the self esteem of a student, particularly if a student is in primary grades, जहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया था कि स्टूडेंट्स की सेल्फ एस्टीम जो है वो बहुत हाई होती है जब उनकी उम्र छोटी होती है और उसका जो है वो गहरा ताल्लुक सेल्फ एफिकेसी से बनता है।
तो सेल्फ एस्टीम और सेल्फ एफिकेसी जो है इनका आपस में बहुत गहरा राब्ता होता है। तो ये ख्याल करें कि आपने जो है स्टूडेंट्स की जो अकम्पलिशमेंट्स हैं, उन्होंने उनकी जो अचीवमेंट्स हैं वो किस अंदाज में आपने उनसे उनको कम्युनिकेट की हैं। It makes a lot of difference and can can easily harm students personality. इसके अलावा स्टूडेंट्स जो हैं वो किन तजर्बात से गुजरते हैं। स्टूडेंट्स के जो बिलीफ सिस्टम्स बनते हैं over a period of time, वो मुख्तलिफ तजर्बात की रोशनी में बनते हैं। स्टूडेंट्स जो हैं वो स्कूल में या अपने घर में या स्कूल से बाहर के माहौल में मुख्तलिफ तजर्बात से गुजर के क्लासरूम में आते हैं, तो हर एक का बिलीफ सिस्टम भी अलहदा होता है और ये तमाम तजर्बात जो हैं वो उसके बिलीफ सिस्टम को को तकवीयत देने में बहुत अहम रोल अदा करते हैं। तो ये बिलीफ सिस्टम्स जो हैं ये नेचुरली होते हैं और आपको मालूम होना चाहिए कि स्टूडेंट्स जो हैं वो अपने बारे में उनकी क्या राय है। इसके अलावा स्टूडेंट्स जो हैं वो जो ऑब्जर्वेशंस कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि जो परफॉर्मेंस अकम्पलिशमेंट्स से उनके उनके पास रवैये रखे गए और वो रवैये जो हैं वो उनकी शख्सियत का हिस्सा बन जाते हैं और उनको अपने बारे में नेगेटिव या पॉजिटिव जो हैं वो सोच पैदा करने में मदद देते हैं। तो इससे एक एक जो स्टूडेंट है वो जिस वाइकेरियस लर्निंग प्रोसेस से गुजरता है उससे उसकी शख्सियत की जो है वो तकमील होती है। तो सेल्फ एफिकेसी इसी तरह डेवलप होती है। वो तजर्बे जो पास्ट में उसके साथ हुए वो उसके अगले वाले जो तजर्बे हैं उनको उनको पनपने में जो है वो बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि स्टूडेंट्स के जो बिलीफ सिस्टम्स हैं, how are they forming, how are these belief systems forming and how are they affecting the behaviors of students in the classroom. That is very, very important because those, those performance accomplishments, those learning experiences, they are relevant to students. They learn from them and it helps them to develop their future behavior systems. So please take this into account that we help students in developing good belief systems about themselves.